जैसे कि आज हम आपको ऐसे सिरप के बारे में बताने जा रहे हैं जो डॉक्टर के द्वारा सबसे ज़्यादा उपयोग किया जाता है, मरीजों को दिया जाता है। इस सिरप में जो साल्ट पाया जाता है सेप्रोहेप्टाडीन और हाइड्रोक्लोराइड और ट्राइकोलिन सिट्रेट इस सिरप का कॉम्बिनेशन होता है। चलिए अब हम आपको इस सिरप के बारे में बताएंगे। इस सिरप का उपयोग कहाँ किस प्रकार की समस्या, मरीज को क्या दिक्कत क्या परेशानी रहती है तब डॉक्टर के द्वारा दिया जाता है, या फिर मरीज को क्या क्या दिक्कत क्या क्या परेशानी रहने पर डॉक्टर ये सिरप प्रिस्क्राइब करते हैं। इसके बारे में आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे। इस सिरप का डोज क्या होता है, ये सिरप पीना कैसे होता है, ये सिरप एक दिन में कितना एम एल पीना होता है, ये सिरप कितनी एज से कितनी एज तक दिया जा सकता है, इस सिरप का डोज क्या होता है, इस सिरप का साइड इफ़ेक्ट क्या होता है, ये पूरा जानकारी आज हम आपको हिंदी में देने वाले हैं। इस सिरप का उपयोग भूख की क्षमता को बढ़ाने का काम करता है। जैसे कि अगर कोई व्यक्ति है या कोई मरीज है या कोई भी है, अगर उसे भूख नहीं लगता है, वो दिन में खाना नहीं खाता है, वो दिन में एक ही बार खाना खाता है, खाना ना खाने की वजह से उसका वेट लॉस होता है, उसे भूख नहीं लगता है, तो एक प्रकार से ये सिरप भूख की क्षमता को बढ़ाता है। इन सारी प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये सिरप दिया जाता है और एलर्जी की कंडीशन में भी डॉक्टर के द्वारा ये सिरप मरीज को दिया जाता है। और जैसे कि इस सिरप का उपयोग अगर कोई दुबला पतला है, उसकी वेट कम है, तो ये वेट को बढ़ाने में यानी उसकी वज़न को बढ़ाने में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप प्रिस्क्राइब किया जाता है। जैसे कि अगर किसी को भूख नहीं लगता है, वो दिन में खाना नहीं खाता है या पूरा पूरा दिन खाना नहीं खाता है, तो खाना ना खाने की वजह से हमारे शरीर पर काफ़ी ज़्यादा इफ़ेक्ट पड़ता है, तो उसकी वजह से हमारे शरीर में दुबला पतला होने की संभावना ज़्यादा रहता है। तो ये आपके बॉडी को हेल्दी करके रखता है और भूख लगने की क्षमता को बढ़ाता है। जब जब आपको भूख लगेगा तो आप खाना खाएंगे, खाना खाने की वजह से आपके जो वेट लॉस की समस्या है वो भी एक तरह से ठीक रहेगा। इस सिरप का जो काम होता है भूख को बढ़ाना। अगर आपको दिन में एक बार खाना खाते हैं तो ये सिरप पीने के बाद में दिन में दो से तीन बार खाना खाने लगते हैं। और इस सिरप का उपयोग एलर्जी से संबंधित समस्या में डॉक्टर के द्वारा ये सिरप प्रिस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि इस सिरप का उपयोग बच्चों में माइग्रेन की समस्या रहता है तब भी डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है। और जैसे अगर आपको कोई कीड़ा मकोड़ा काट लेता है आपके स्किन पर, उसकी वजह से अगर आपके बॉडी में, हाथ में, पैर में कहीं पर किसी भी प्रकार से एलर्जी रहता है या एलर्जी हो जाता है, तो उस एलर्जी की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये सिरप प्रिस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि अगर किसी को पुराने से पुराना कब्ज की समस्या रहती है या फिर उसे कब्ज की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम रहता है, कब्ज से रिलेटेड अगर उससे किसी भी प्रकार की समस्या रहता है, तो उस कब्ज की प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये सिरप प्रिस्क्राइब किया जाता है। और इस सिरप का उपयोग फैटी लीवर की समस्या में डॉक्टर इस सिरप प्रिस्क्राइब करते हैं। ये सिरप फैटी लीवर की समस्या में भी प्रिस्क्राइब किया जाता है डॉक्टर के द्वारा। चलिए अब हम आपको इस सिरप के डोज के बारे में बताते हैं। इस सिरप का डोज क्या होता है। जैसे कि जो डोज होता है ये मरीज़ की स्थिति उसकी कंडीशन और उसकी दिक्कत परेशानी को देखते हुए डॉक्टर इस दवा का डोज निर्धारित करके बताते हैं। और अगर बच्चा कोई है तो उसके एज, वेट और उसकी वज़न के अकॉर्डिंग इस दवा का डोज निर्धारित करके बताया जाता है। लेकिन बच्चों में जो इसका डोज होता है पाँच एम एल सुबह और शाम, यानी पाँच पाँच एम एल सुबह और शाम दिन में दो बार पीने के लिए बताया जाता है। और बड़ों में जो इस सिरप का डोज होता है दस एम एल सुबह, दस एम एल शाम को पीने के लिए बताया जाता है। चलिए अब हम आपको इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताते हैं। इस सिरप का क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट देखा गया है। जैसे कि ये सिरप पीने के बाद में अगर आपके बॉडी में कहीं पर किसी भी प्रकार से एलर्जी होने लगे, रेडनेस होने लगे, आपको वोमिटिंग के जैसा महसूस होने लगे, आपका जी मचलाना, जी मचलाने लगे, उल्टी के जैसा महसूस होने लगे, या फिर आपके सिर में दर्द होने लगे, तो ये सिरप आप तुरंत बंद कर दें। जो दवा का डोज होता है ये एज के अकॉर्डिंग या बॉडी वेट के अकॉर्डिंग या मरीज़ की दिक्कत और उसकी परेशानी को देखते हुए डॉक्टर इस दवा का डोज निर्धारित करके बताते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई दिक्कत, कोई परेशानी है तो एक बार अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से ज़रूर संपर्क करें। आप अपनी दिक्कत और अपनी परेशानी बताएं, उसके बाद में कोई दवा लें। कोई भी दवा, कोई भी इंजेक्शन कभी भी आप अपनी मर्जी से ना लें।